इतना सननाठा क्यों है भाई? अरे बुडा होगा तू, आपी तो मैं जमान हूँ अवतार किशन हंगल, मंजेच भारतिय सीने सुरुष्टितले दिग्ग जबीनेते एके हंगल क्या हुँँँँँँचा दाया खर में लर्का हुआ है एक फेबरुवारी एकोणिशे 17 साली पंजाब मधिल सियालकोट मधेया कलाकाराचा जन्म जाला वयाच्या बावन नाव्या वर्शा परेंत तैनी रंगभुमी गाज अवली आपी ने तो बुलाया क्या? मेरे बुलाने से पहले हाई या बाद में? बीच में? एकोणिशे 166 साली आले लिया तीसरी कसम या सिने मातून त्यानी चितरपट सुर्ष्टिक पदारपण केला भारतात लिया अजरामर जाती वनत अभिने तैन पकी एक अभिनेता मनुन त्यान चा उल्ले केला तर वावगा ठरणार नै पन त्याही पेक्षा तैंची महत वाचे ओड़क होती ती मन जे एक स्वातंत्रे सेना नी मनुन एकोणिशे 217 स्पसोन, 21747 परेंताचा काल त्यानी स्वातंत्रे लड़हत घालोगा भारतिया चित्रपट स्रुष्टीचा सुरण काल घडवनार या कला काराला 2100 साली पद्मभुषन पूरसकाराने गवरणे ताल अभिमान, अवतार, नमखराम, शोले, लगान या अणि अशा दोंचे हुन अधिक सिनेवान मदे त्यानी काम केल मोठ्या पड़्दे प्रमनच लहान पड़्दे वर सुधत अनि आपले कामाची छाप पाडली वयाच्या अठ्थ्या नोव्या वरशा परेंत मदुरण जनाची सेवा अविरत पणे करना रहाया दिगज अभिनेत्याचा 27.2012 सली दुरदैवी निदन जल जानतो हो दुनिया का सबसे बड़ा बोज क्या होता है बाप के कंधों पर बेटे का जनादा इससे भारी बोज कोई नहीं है मैं बुड़ा ये बोज उठा सकता हूँ और तुम एक मुसीवत का बोज नहीं उठा सकते त्यानी केलेले भूमी का आजही लोकांचा मनात अगदी तशाज जिवनतर हैले माहीतीचा महापुरात रोच्चा रोज नेमका मस्कुर मेलवने साथी लाइक करा, शेर करा और महाम्टी बिला सबस्क्राइब करा धन्यवाद